19 नवंबर का दिन कोई भी भारतीय cricket फैन नहीं भूल सकता, क्योंकि उस दिन भारतीय cricket टीम को ऑस्ट्रेलिया के हाथों world cup final गंवाना पड़ा था। world cup की ट्रॉफी गंवानी पड़ी थी। पूरे ही टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्म कर रही थी टीम इंडिया, लेकिन फाइनल में जाकर जहां उन्हें जीतना था वहां वो हार गए थे। भारतीय cricket टीम की हार के बाद बहुत सारे सवाल खड़े किए गए, जैसे कि rahul dravid के ऊपर सवाल खड़ा किया गया, रोहित शर्मा की बल्लेबाजी, उनकी कप्तानी के ऊपर सवाल खड़ा किया गया और सबसे बड़ा सवाल जिस चीज पे उठा वो थे पिच, फाइनल के पिच जहां पे खेला गया था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया का फाइनल। बहुत लोगों ने बोला कि हम अगर मैच हारे हैं तो पिच की वजह से हारे, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा खराब पिच थी। लेकिन अभी तक ये सिर्फ बातें थी, सिर्फ दावे थे, लेकिन अब ये कंफर्म हो चुका है कि हम world cup का फाइनल पिच की वजह से ही हारे थे, क्योंकि अभी रिसेंटली ही आईसीसी ने एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें उन्होंने अहमदाबाद के पिच को एवरेज रेटिंग दी है। अहमदाबाद के पिच को ही नहीं बल्कि world cup के पांच पिचों को जिस पे मुकाबले कराए गए थे उनको एवरेज रेटिंग दी है। तो इस बात से क्लियर हो जाता है कि हम कहीं ना कहीं अगर हारे हैं वो मुकाबला तो पिच की वजह से ही हारे हैं। इवन जब बीसीसीआई की रिव्यू मीटिंग भी कराई गई थी तो उसमें कोच rahul dravid ने भी बोला था कि पिच जैसा बिहेव कर रही थी वैसा अक्सर वो करते नहीं है, पिच काफ़ी ख़राब थी, इस वजह से हम मुकाबला हारे हैं। चलिए इस वीडियो में बताते हैं कि rahul dravid ने क्या कुछ कहा था बीसीसीआई रिव्यू मीटिंग में। हमें उम्मीद के मुताबिक टर्न ना मिलने के कारण हम हार गए, अगर स्पिनर्स को टर्न मिलता तो हम जीत जाते। हमने पहले दस मुकाबले इसी रणनीति से जीते, लेकिन फाइनल में ये काम नहीं आया। अब आप सोच रहे होंगे कि उससे पिच पे ऑस्ट्रेलिया भी खेले, लेकिन ऑस्ट्रेलिया तो जीत गई। तो इसका सबसे बड़ा कारण ये था कि भारतीय टीम वहां पे टॉस हार गई थी। टॉस का फैक्टर भी बहुत बड़ा होता है, क्योंकि जब रोहित शर्मा से प्रेस कॉन्फ्रेंस से पूछा गया था तो उन्होंने बेशक ही बोला था कि टॉस इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, टॉस इतना मायने नहीं रखता है। लेकिन आपको बता दें कि टॉस हारना भी कहीं ना कहीं भारतीय cricket टीम को बहुत बड़ा नुकसान दे गया था, क्योंकि जब भारतीय cricket टीम पहले बल्लेबाजी करने आई तो दो सौ चालीस पे ही ऑस्ट्रेलिया के गेंदबाजों ने उन्हें समेट दिया था, क्योंकि पिच बहुत अच्छा बिहेव कर रही थी फर्स्ट इनिंग में, बॉलर्स को बहुत अच्छा सपोर्ट कर रही थी। लेकिन जब भारतीय cricket टीम आई गेंदबाजी पे तो वहां पे लाइट्स जल चुकी थी, ओस भी आ चुकी थी, ड्यू का फैक्टर भी था और अंडर लाइट्स बॉलिंग करना हमें पता है कि इतना ज़्यादा अच्छा नहीं होता है। तो वहां पे जो पिच थी बिल्कुल भी सपोर्ट नहीं किया भारतीय cricket टीम को, इस वजह से हम मुकाबला हार गए। आपको कैसी लगी वीडियो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और साथ ही साथ toofan sports को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।